दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आज हम दो स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं और दोनों स्टॉक समझिए कि उनमें काफ़ी पोटेंशियल है। एक कंपनी तो भयानक रिटर्न दे चुकी है एक वर्ष में, दूसरी कंपनी से भी हम अपेक्षा ऐसी करते हैं कि कम से कम भयानक रिटर्न तो नहीं, परंतु हमारा पैसा डबल तो हो जाए एटलीस्ट। इसी मंशा के साथ हम वीडियो शुरू कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम दोनों कंपनियों के बारे में, उनके बिजनेस के बारे में चर्चा करेंगे। और शुरू में ही बता दूं, देखिए दोस्तों, मेरा जो काम होता है, मैं कंपनियों को आपके समक्ष लाता हूं, आप उनमें खुद का स्वाध्याय कीजिए, उसके पश्चात आप अपना निर्णय लें कि आपको ख़रीदना है या नहीं ख़रीदना है या दूर रहना है उस स्टॉक से। मेरी कोशिश रहती है कि मैं आपको मैं आपको किसी भी सेक्टर के बारे में या किसी कंपनी के उनके बिजनेस को समझा पाऊँ, जो भी अपनी टूटी फूटी भाषा में। जो पहला स्टॉक के बारे में हम चर्चा करेंगे उसका नाम है आनंद राठी और दूसरा जो शेयर होगा उसका नाम होगा ANGEL BROKING। तो सबसे पहले हम आनंद राठी के बारे में बात करेंगे। देखिए, विगत कुछ वर्षों से जैसा कि आप देख सकते हैं, आप भी अगर आपका Demat अकाउंट है, आपने नोटिस किया होगा कि जब से ZERODHA आया है या फिर ये जो कॉन्सेप्ट आया फ्लैट फी मॉडल पे, तो जो पुराने ब्रोकर्स थे जो असली मलाई खाया पिया करते थे, उनकी दुकान कहीं ना कहीं बंद होती दिखाई दी। तो ऐसे में एक समय के बाद क्या हुआ कि ये जो ब्रोकर्स अलर्ट हो गए, जैसे आनंद राठी हो गए, जैसे कि ANGEL BROKING, एंजल वन हो गए, इन्होंने जो अपने आप को डाइवर्सिफिकेशन किया है, जिस प्रकार से वेल्थ मैनेजमेंट में कूद पड़े हैं, उससे ये संभल गए और यही नहीं, अच्छा खासा पैसा भी कमा रहे हैं और आगे आने वाले समय में जिस प्रकार के डाइवर्सिफिकेशन है इनके व्यवसायों में, आगे भी फलते फूलते रहेंगे। देखिए, बिजनेस को लेके कुछ चीज़ें आपको ये समझनी पड़ेगी कि इनका काम है पैसों से खेलना। आप समझ रहे हैं, आपको पैसे देना, उससे पैसे कमाना, आपको लेवरेज देना, आपको जो है म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कराना, आपको पर्सनलाइज्ड एडवाइजरी देना, ये सारा कामकाज इन दोनों कंपनियों का है और आगे भी कई प्रकार के जो है व्यवसाय को बढ़ाना चाहते हैं। तो आनंद राठी के केस में अगर देखें, इनका क्लाइंट बेस तब से बढ़ा जब से इन्होंने रेलिगेयर वेल्थ मैनेजमेंट को एक्वायर किया। उसके पश्चात, उसके पहले अगर देखते हैं तो जो स्टॉक ब्रोकिंग में थी उतनी ज़्यादा कमाई बंद हो गई थी अगर देखा जाए जब से ये ZERODHA वगैरह आए हैं। अब जो H N I and U H N I यानी कि ultra high net worth, high net worth investors को जो है अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, है ना। पचास पचास करोड़, सौ सौ करोड़, इन सबसे तो इनके पोर्टफोलियो मैनेजमेंट किए जाते हैं। हम आप जैसे लोगों के दस बीस लाख कोई नहीं पूछते, ठीक है। तो जब बड़े लोगों के, रईसों के जो है पैसा, मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि जो ऑलरेडी धनवान है उनको और अधिक अमीर बनाना, इनका कामकाज है आनंद राठी जैसे वेल्थ मैनेजमेंट कंपनी का।
कंपनी तो भले ही 2002 में शुरुआत हुई है, लेकिन 2016 के बाद जिस प्रकार से इन्होंने अपने आप को foray into the wealth management, उसके पश्चात इनकी जो है कमाई तेज़ी से बढ़ गई है। वर्तमान समय अगर देखते हैं तो करीब तीस हज़ार करोड़ के आसपास का असेट अंडर मैनेजमेंट है। क्लाइंट बेस अगर देखते हैं थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 तक के आंकड़ों में 6109 और जो इनके रिलेशनशिप मैनेजर्स हैं वो करीब 233 हैं। तो एक लाइन में आप समझ गए। इसी प्रकार से अगर हम एंजल वन की सर्विसेज देखते हैं, ये भी एक बहुत बड़ी फिनटेक कंपनी बनने के लिए उत्साहित है और यही कारण रहा कि जिस प्रकार से इनकी सर्विसेज हैं, आप देखेंगे इन्होंने अपना ANGEL BROKING एंजल वन कर लिया है, है ना। तो एक तरीके से एंजल वन का आप ये भी अनुमान लगा सकते हैं कि एंजल वन मतलब वन मतलब कि एक ही प्लेटफॉर्म पे एक ही रूफ के नीचे सारी फाइनेंशियल सर्विसेज आपको जो है यहाँ पे प्राप्त होंगी। Equity, currency trading, commodities, future and options, ये सारे तो हैं, डीमैट वगैरह, trading margin, intraday trading, IPO, stock advisory, loan against shares, ये सारे फीचर्स हैं जो असल में कमाई होती है मार्जिन ट्रेडिंग फंडिंग से या लोन वगैरह जिस प्रकार से देते हैं उससे और भी इनको जो है अच्छा फ़ायदा होता है। तो बिजनेस को आप बखूबी समझ गए हैं। अब आइए चलते हैं कुछ नंबर्स वगैरह और क्या आईपीओ प्राइस था, क्या आपको जो है गेन बना के दिया है। आनंद राठी का जो आईपीओ प्राइस था साढ़े पाँच सौ रुपये था, छः सौ पंद्रह का हाई और 542 का लो जा चुका है अभी इस गिरावट में। 14 दिसंबर यानी कि ठीक आज से 15-16 दिन पहले इसकी लिस्टिंग हुई है। पाँच रुपये पर शेयर की इसकी फेस वैल्यू है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो है तिरपन का, अर्निंग पर शेयर है दस रुपये तिरासी पैसे, प्राइस टू बुक है टेन टाइम से ज़्यादा का और डिलीवरेबल है करीब इकतीस परसेंट के आसपास। और रिटर्न यहाँ पे देखा जाए तो अभी जस्ट पंद्रह दिन पहले ही लिस्ट हुई है तो बहुत ज़्यादा गेन यहाँ पे लोगों को नहीं मिल रहा है, जिनको जिन्होंने आईपीओ में भी लिया होगा या लिस्टिंग के बाद भी जिन्होंने लिया है उनको भी बहुत फ़ायदा नहीं हो रहा। ठीक है, साढ़े पाँच सौ के आईपीओ प्राइस वाला ये स्टॉक था, याद रखिएगा। अभी जो इसकी market कैप है, देखिए एक स्मॉल कैप कंपनी है, दो हज़ार चार सौ छब्बीस करोड़ आज की डेट में यहाँ पे एक छोटी market कैप की कंपनी है। अगर हम कुछ बात करें कि इसमें क्या पोटेंशियल हो सकता है, जिस प्रकार का इनका मैनेजमेंट है वो बहुत सॉलिड है और जिनका जिस प्रकार से उनका अपना पुराना अनुभव है, चाहे वो सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विस में रहे हों चाहे बीएसई में रहे हों, आनंद राठी साहब का काफ़ी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। तो कंपनी को समझिए कि अब चूंकि व्यवसाय ही है, जो कंपनी खोली है वही मैनेजमेंट करना है, तो इस चीज़ से परिचित हैं, तो प्रमोटर वाइज मैनेजमेंट वाइज काफ़ी बढ़िया कंपनी है। आगे क्या पोटेंशियल हो सकता है, आगे किस प्रकार के हमें इस पर रिटर्न मिल सकते हैं, ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। इस प्रकार से अगर हम एंजल वन का देखते हैं, एंजल वन का जो स्टॉक प्राइस है 1187 आज की डेट में मामूली सी गिरावट है। आप देखेंगे हाई देखिए सबसे पहले सोलह सौ नवासी का, सोलह सौ नवासी मतलब सत्रह सौ पकड़ लीजिए, और जो आईपीओ प्राइस था 300 के आसपास। अगर हम देखते हैं, मान लीजिए 5 अक्टूबर 2020 को इसकी लिस्टिंग हुई थी, करीब करीब देखा जाए तो चौदह महीने के आसपास। लिस्टिंग के बाद अगर देखते हैं तो जो गिरावट भी हुई थी दो सौ छियासी तक का इसने लो बनाया था, तो दो सौ छियासी छोड़िए तीन सौ पे भी जिसको तीन सौ रुपये पे भी जिसके पास शेयर्स रहे होंगे और हाई जो बनाया तो करीब करीब पाँच गुना से ज़्यादा उसका पैसा हो चुका है। वर्तमान समय में अगर हम तकनीकी रूप से देखते हैं तो एक वर्ष में आज की डेट में इतनी गिरावट होने के बावजूद दो सौ बावन प्रतिशत के यहाँ पर रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। छः महीने पहले जिन्होंने निवेश किया है उनको भी करीब अड़तीस, उनतालीस, चालीस परसेंट के आसपास रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। वर्तमान जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है बाईस का है, अर्निंग पर शेयर है बावन रुपए के आसपास, जो कि शानदार लग रहा है, और प्राइस टू बुक है सेवन पॉइंट फाइव थ्री का और डिलीवर है बत्तीस परसेंट के आसपास। इसकी जो market कैप हो चुकी है, समझिए ये भी छोटी market कैप के साथ आया था, आज के समय अगर देखते हैं तो नौ हज़ार आठ सौ अठहत्तर करोड़ के आसपास है, यानी कि दस हज़ार करोड़ के आसपास मान लीजिए, कुछ कम नहीं तो। दस रुपये पर शेयर की फेस वैल्यू है और करीब सवा साल के आसपास लिस्टेड हुए हैं। एंजल वन ने अच्छा खासा लोगों को गेन दिया है। वर्तमान समय भी हाई से अपने जो है काफ़ी करेक्ट हो चुका है। मान लीजिए जो ऊपर के लेवल पे फंसे हैं तो मैं तो उनसे यही कहूँगा कि भाई बने रहिए। देखिए इन लोगों का काम ही यही है, ये लोग का काम नहीं है कि भैया आटा वाटा लगा के बिस्किट बना के डिस्ट्रीब्यूशन ढूंढना है। इनकी जो सर्विसेज हैं, इनके जो एडवाइज़र्स हैं, इनके जो एक्सपर्ट्स हैं, जो रिलेशनशिप मैनेजर हैं, उनका काम ही है रात दिन आप लोगों को सुविधाएं देना, उसके बदले फीस लेना। अनेक प्रकार के प्रोडक्ट्स हैं, तो पैसे से पैसा ही कमाना कुबेर है ये कंपनियां। समझिए कि आने वाले समय में आदमी का पैसा मैनेजमेंट करती हैं, ब्रोकरेज से भी कमाई है, हर प्रकार से इनकी कमाई है। तो मैं यहाँ पे किसी प्रकार का इंकरेजमेंट नहीं कर रहा हूँ आपको कि किसी पर्टिकुलर सेक्टर में जाएं। मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि किस प्रकार से आप बिजनेस को समझते हैं। कुछ लोग होते हैं कुछ मोनोपोली बिजनेस में जाते हैं, जैसे कि कोल इंडिया हो गया। कुछ लोग होते हैं थोड़ा सा कंजर्वेटिव होते हैं कि नहीं भाई हमें आईटीसी ही पसंद है, और वो भी अच्छी बात है, उनको डिविडेंड भी अच्छा मिलता है और कहीं भविष्य में भागी तो उनको अप्रिसिएशन भी मिलेगा। कुछ लोग होते हैं आईटी सेक्टर में जाते हैं, आईटी सेक्टर भी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। कुछ स्मॉल कैप कंपनियों में जाते हैं, कुछ लार्ज कैप कंपनियों में जाते हैं, जैसे टीसीएस हो गया, इन्फोसिस हो गया। कुछ लोग हैप्पीएस्ट माइंड या फिर लेटेंट व्यू में भी जाते हैं। कुछ लोग अदर कंपनीज में थोड़ा सा डाइवर्सिफिकेशन होता है, जैसे कि एलटीआई हो गया या फिर माइंडट्री हो गया, इस तरह की कंपनियों में जाते हैं। तो हर प्रकार के निवेशक हैं। कुछ लोग सिर्फ एफएमसीजी को ज़्यादा फोकस रखते हैं, कुछ लोग रियल एस्टेट में भी जाते हैं, कुछ लोग ऑटो सेक्टर में भी जा रहे हैं, कुछ लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल की बैटरी में जा रहे हैं, क्योंकि अपना ज़्यादा एक्सपोजर कौन कहाँ रखता है। कुछ लोग होते हैं जो कहीं नहीं जाते हैं, चुपचाप स्टडी करते हैं कि भैया मेरे पास इतनी थोड़ी सी पूंजी है, मैं ऐसी कौन सी जगह लगा दूं और चुपचाप एक दो साल के लिए सो जाऊं, जो भी पैसा है। उनको बहुत ज़्यादा हिमालय में जैसे तपस्या करनी होती है ना, उसी प्रकार से कंपनी को चिन्हित करके कई बार सोचिए, कई बार बिजनेस मॉडल को समझिए, कई बार डेटा स्टडी कीजिए। इस प्रकार से आप अपनी आर एन डी करने के पश्चात निवेश कीजिए तो भी आप कमा सकते हैं बहुत बड़ा पैसा। कुछ लोग नई लिस्टेड कंपनियों में ही फोकस कर रहे हैं, कुछ लोग उन सेक्टर में फोकस कर रहे हैं जो चलने वाले हैं, कुछ लोग उन सेक्टर्स को लगता है कि बहुत ज़्यादा चल चुके हैं, जैसे फार्मास्यूटिकल्स वगैरह, क्या उनमें भी पोटेंशियल है, उसमें स्टडी करते हैं। तो इस तरीके से मैं क्या हो जाता हूँ, जैसे एक सज्जन का कमेंट आया था कि सर आप इतने शेयर, इतने ज़्यादा शेयर्स के बारे में बता देते हैं कि हम कितने शेयर्स लें। भाई इतनी ज़्यादा कंपनियां लिस्ट हो रही हैं, आप साल भर में देखिए अलग-अलग सेक्टर्स की कितनी अच्छी-अच्छी कंपनियां लिस्ट हो चुकी हैं और बहुत अच्छा जो है रिटर्न बना के दे चुकी हैं। इस तरीके से आपको अपनी स्टडी करनी ही पड़ेगी दोस्तों। मेरा काम है जो भी कंपनी प्रॉफिट कमाती है, जिस कंपनी का भी टॉप लाइन बॉटम लाइन आता है, उसके बारे में चर्चा करना। देखिए जो आनंद राठी की प्रमोटर होल्डिंग है वहाँ पे करीब देखिए 48.82% के आसपास है। म्यूचुअल फंड्स इसमें अभी 10.08% के आसपास है। अदर डी आईज हैं 0.88%, F I Is 2.49% और रिटेल एंड अदर्स हैं 37% के आसपास। इसी प्रकार से अगर हम एंजल वन में देखते हैं तो एंजल वन में यहाँ पे 43% के आसपास इनके पास होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड्स भी अच्छे खासे हैं, 7.59% है। डी I Is हैं 0.58%, एफ I I जिसमें 4.66%, बाकी रिटेल एंड अदर्स काफ़ी अच्छी खासी मात्रा में 43% जितने पास प्रमोटर के पास होल्डिंग है। अब जैसे एंजल वन के हम फाइनेंशियल्स देखते हैं, मान लीजिए 2018, 19 और 20, तो 20 में तो गिरावट रही, लेकिन अगर 21 में आप देखेंगे तो भयंकर जो है इसमें जो है आप देखिए रेवेन्यू में करीब देखा जाए तो 1000 करोड़ से ऊपर का क्रॉस कर चुका है, वहीं पे प्रॉफिट 300 करोड़ के आसपास निकल के आ रहा है। इसी प्रकार आनंद राठी का अगर हम देखते हैं जो टर्नओवर है तो यहाँ पे 18, 19, 20 में लगातार आप कंसिस्टेंट रेवेन्यू में आप परफॉर्मेंस देख रहे हैं, प्रॉफिट में बढ़त देखी जा रही है हर साल, लेकिन 2021 में यहाँ पे तगड़ा झटका है। लेकिन कोई बात नहीं, आगे आने वाले समय में हो सकता है कि फिर से जो है, क्योंकि क्या होता है कि बड़े-बड़े लोग गिरावट के समय पैसा हो सकता है निकाल लिए हों, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये लॉस मेकिंग कंपनियां हैं। अपनी सर्विसेज के माध्यम से, अपने बिजनेस के माध्यम से ये पैसा निकाल ही ले रहे हैं, प्रॉफिट निकल के आ ही रहा है, किसी वर्ष कम किसी वर्ष ज़्यादा। कोविड नाइन्टीन की वजह से थोड़ा सबको झटका लगा था। तो इस तरीके से दोस्तों मैं आपके समक्ष अनेक प्रकार की कंपनियां लाता हूं, आप उनमें गहन अध्ययन किया करें। आपको अगर कुछ लगता है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में भी रह सकते हैं कि नहीं सर आपने इसमें थोड़ा सा ये गड़बड़ी हो सकती है, इसमें थोड़ा सा ये रिस्क हो सकता है, इनका बिजनेस मॉडल ऐसा फ्यूचर में ऐसा गड़बड़ हो सकता है, तो हमें और भी थोड़ा सीखने को मिलेगा आपके माध्यम से भी। तो दोनों कंपनियों पर निगाह रखिए, अपनी स्टडी कीजिए और उस हिसाब से आप अपने निर्णय ले सकते हैं। तो आपके विचारों का भी स्वागत रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।